नमस्कार दोस्तों, हमारे Ayurved chikitsa चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना। आइए दोस्तों, आज हम अडूसा वृक्ष के औषधि गुण के बारे में जानते हैं। सर्वप्रथम इसके विभिन्न भाषाओं में नाम जानते हैं। संस्कृत में इसे आट रूस कहते हैं। Hindi में भाषा अडूसा बिसोटा कहते हैं। बंगला में बाकस छोटा बाकस कहते हैं। मराठी में अड़ूलसो अड़ूलसा कहते हैं। गुजराती में आड़सो कहते हैं और अंग्रेजी में लायंस मजल कहते हैं। अडूसा का वृक्ष छोटा होता है। इसके पत्ते हरे हरे रंग के लंबे और रसदार होते हैं, परंतु पकने पर पीले रंग के हो जाते हैं। अडूसा के फूल सफ़ेद रंग के होते हैं। फूल को तोड़कर दबाने से डंडियों से शहद के समान मीठा सफ़ेद रंग का रस निकलता है। अडूसा वृक्ष अद्भुत औषधि गुण वाला होता है, जिससे कई रोगों के उपचार के काम आता है। आइए औषधि उपयोग जानते हैं। अडूसा का फूल तपेदिक और सफरा रोग को शांत करता है। अड़ूसे के अर्क में सेंधा नमक मिलाकर गरम कर पीने से खांसी शांत होतों के काढ़ा से कुल्ला कुल्ला करने पर दांत रोग और मुख रोग दूर होते हैं। अडूसा के पके पत्तों के रस में अथवा अडूसा के जड़ के काढ़ा में काढ़ा में अभ्रक और कांति सार मिलाकर सेवन करने से दमा, खांसी, कमल वायु, प्रमेह, मूत्राघात व कफ ज्वर आदि रोग पूर्णतः दूर हो जाते हैं। अड़ूसे के पके पत्तों के रस में सेंधा नमक मिलाकर कपड़ मिट्टी कर अन्य अन्य कंडों में फूंकने से भस्म होती है। है जिस भस्म को एक रत्ती भर खाने से खांसी दूर होती सत्ता में शहद मिलाकर चाटने से नक्सीर और दमा रोग ठीक होते हैं।
के
दो अडूसे के पत्ते से सीसा नांग की भस्म की जाती है, जो कई रोगों के उपचार के काम आती है। अडूसा दो दो तोला अड़ूसे की छाल को बारह तोला पानी में रात को भिगो दें और प्रातः छान कर काली चूर्ण काली मिर्च का चूर्ण मिलाकर पीने से पित्त ज्वर दूर होता है। अड़ूसे के काढ़ा से कुल्ला करने पर मसूड़ों के सूजन और मुँह के छाले दूर होते हैं।
के
काढ़ा में नमक मिलाकर पीने से पेचिश दूर होती है। अड़ूसे की छार खांसी, दमा व पेट की पीड़ा को दूर करती है। अड़ूसे के छाल मुनक्का और हर्रा का छिलका का काढ़ा पीने से मुँह से खून गिरना बंद होता है।
के पत्तों
पत्तों का काढ़ा दिल की धड़कन को दूर करता है। काढ़ा पीने के बाद एक छटाक मुनक्का खाना चाहिए और खाने के लिए फल व दूध देना चाहिए। चाहिए। अड़ूसे के जड़ काले के लेप से विषैले फोड़े की जलन दूर होती है और कई दिनों तक लेप करने से फोड़ा पककर फूट जाता है। अड़ूसे की चाय निद्रा को लाती है। अड़ूसे के काढ़ा का नस्य लेने से नाक से खून का गिरना बंद।
शहर होता है।
अड़ूसे के पत्ते को कूट कर चार सेर पानी में काढ़ा बनावें। जब एक सेर पानी रह जाए तो छान लें और उसमें तीन मासा फिटकरी, दो मासा हर्र का चूर्ण और चार रत्ती अफीम मिलाकर फिर पकावें। जब गाढ़ा हो जाए तो गोली बना लेवें। इस गोली को पानी में घिसकर आँख में लेप करने से आँखों का दुखना, लाली, जलन, दर्द और आँखों से पानी का गिरना आदि रोग दूर होते हैं। अड़ूसे की चाय पंद्रह दिन पीने से शरीर की रुक्षता, खुश्की आदि दूर होती है।